सो class टेंथ का chapter -1 है हमारे पास, that is real number. So class tenth की ये फर्स्ट वीडियो है। इसमें हम बेसिकली बात करेंगे द introduction पार्ट जो कि आपका chapter -1 का होगा, उसके बारे में हम बात करेंगे। अच्छा, रियल नंबर्स की थोड़ी बात कर लेते हैं। तो रियल नंबर्स के बारे में हमने क्लास नाइन्थ में खूब डिटेल में पढ़ा है। तो हमने two types of the real number पढ़े थे, that is rational, uh, two types पढ़े थे हमने रियल नंबर के, that is rational and irrational numbers. ठीक है जी। अच्छा, इस बार जो हमारे पास सिलेबस में है दैट इज़ हम थोड़ी बात करेंगे एच सी एफ के बारे में। ठीक है जी। और एच सी एफ को फाइंड करने के लिए एक स्पेसिफिक मेथड का हम यूज़ करेंगे या एक एल्गोरिदम का यूज़ करेंगे, that is Euclid division lemma. Lemma बोल लो, एल्गोरिदम बोल लो, one and the same thing, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, यूक्लिड डिवीजन लेमा को करने से पहले हम समझ लेते हैं कि व्हाट इज एच सी एफ है ना। थोड़ा एच सी एफ को समझेंगे तब हम यूक्लिड डिवीजन लेमा पे जाएंगे तो अच्छे से हमें चीज़ें समझ आएंगी। तो एच सी एफ आपको सभी को पता है कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होता है जी। क्या होता है? हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। अच्छा, एक छोटे से एग्जांपल से इसे समझने की कोशिश करते हैं। तो हाईएस्ट हमें पता है कि सबसे बड़ा, कॉमन हमें पता है कि जो दोनों में पाया जाएगा, एंड फैक्टर क्या होता है? फैक्टर होता है बेसिकली ऐसे पार्ट्स जो किसी नंबर को एक मतलब, अ, पूरे तरीके से डिवाइड कर ले। ठीक है जी, मतलब वो उसका फैक्टर कहा जाएगा। अच्छा, समझ लेते हैं कि अगर हमें कहा जाए कि H C F of, H C F निकालो जी टू एंड थ्री का, तो बेसिकली क्या करेंगे? सबसे पहले हम एक कॉमन जो ट्रेडिशनल मेथड होता है दैट इज़ हम क्या करेंगे, टू के फैक्टर्स निकालेंगे तो टू के फैक्टर्स आएंगे वन एंड टू एंड थ्री के फैक्टर्स आएंगे वन एंड थ्री। यहाँ पे मल्टीप्लाई लिख लेते हैं। ठीक है जी। अच्छा, अब इसमें कॉमन चेक करेंगे, सेकंड कंडीशन है। अच्छा, हाई, हाईएस्ट देखना है हमें एंड सेकेंडली कॉमन फैक्टर्स भी हमने लिख लिए। अब हमें कॉमन चेक करना है, तो कॉमन हमारे पास वन है यहाँ पे, तो हमारे पास एच सी एफ कितना आएगा, H C F of two and three का विल बी वन। सो ये एक एग्जांपल है हमारे पास, थोड़ा आपको रिमाइंड करवाने के लिए कि हमारे पास एच सी एफ होता क्या है। इसके लिए हम एक ट्रेडिशनल मेथड यूज़ करते थे, that is prime factorization. Yes, prime factorization method, prime factorization method. So basically इस क्लास में, टेंथ क्लास में हम इस प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड के बारे में बात नहीं करेंगे। हम जो बात करेंगे वो है यूक्लिड डिवीजन लेमा से हम बेसिकली कैसे इसे प्रूव कर सकते हैं। तो इसे कर, एक बार चेक कर लीजिए। सो अब थोड़ा अंडरस्टैंड को करने की कोशिश करते हैं कि what is Euclid division lemma. ठीक है, तो हेडिंग डाल लेते हैं यूक्लिड डिवीजन लेमा, ठीक है जी। तो क्या होती है जी हमारे पास Euclid division lemma? So Euclid division lemma को अंडरस्टैंड करने से पहले एक सम देखते हैं, बेसिकली छोटा सा सम आप सभी ने किया होगा। तो थर्टीन को डिवाइड करते हैं बेसिकली फोर से, और जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, हमारे पास रिमाइंडर आ जाएगा जी वन। ये आप सभी को पता है। अब होता क्या है, होता ये है कि जब हम बेसिकली यहाँ पे इन नंबर्स की लिख लेते हैं कि इन्हें बोलते क्या हैं, तो थर्टीन को हमें पता है कि हम बोलते हैं थर्टीन को क्या, डिविडेंट, डिविडेंट। अच्छा, फोर को हम बोलेंगे डिवाइज़र, थ्री को हम बोलेंगे, थ्री को क्या बोलेंगे जी, थ्री को बोलेंगे क्वोशेंट, एंड जो वन है वो आएगा हमारे पास रिमाइंडर। अच्छा, आप पूछेंगे कि ये तो सर हमें पता है, तो ये आप बता क्यों रहे हैं? तो यूक्लिड डिवीजन लेमा और कुछ नहीं है, इन सभी को लिखने का एक तरीका है। देखो, हम डिविडेंड क्या, डिविडेंड को मैं कैपिटल डी से लिख लेता हूँ, तो capital D that is dividend, इसके आगे लिख, ऊपर लिख लेता हूँ, ठीक है जी। तो डी इज इक्वल टू क्या आएगा हमारे पास, डी इज इक्वल टू आएगा, डिविडेंड किसके इक्वल होता है, तो that is divisor, small D, small D से रिप्रेजेंट कर लेते हैं इसको, divisor into quotient Q plus R, यही होगा ना। Thirteen is equal to, thirteen क्या होगा, is equal to D that is four into three plus one, four three ज़ा ट्वेल्व प्लस वन थर्टीन, इसी के इक्वल होगा। अच्छा, इसके तो ये इक्वल होगा, तो basically D into Q plus R तो हमने लिख लिया, बट यूक्लिड डिवीजन लेमा में इस डी की जगह हम क्या, कैपिटल जो डी है हमारे पास, उस डी की जगह हम उसको रिप्लेस करते हैं बाय ए, ठीक है जी। तो ए हमारे पास यूक्लिड डिवीजन लेमा आता क्या है, तो ये आता है A is equal to B Q plus R. So this is our Euclid division lemma, ठीक है जी। अच्छा, यूक्लिड डिवीजन लेमा में कंडीशन होती है that R should be less than B and greater than और इक्वल टू जीरो, ठीक है, दिस इज कंडीशन। अच्छा, ये यूक्लिड डिवीजन लेमा के फर्दर ये कंडीशन आती है। इसका मतलब क्या है कि जो बी है वो बी आपका ए से बड़ा नहीं हो सकता। यहाँ भी आप दे सक-, देख सकते हैं बी मतलब that is small D, divisor, divisor dividend से बड़ा तो कभी नहीं हो सकता, ठीक है। और आर हमारे यहाँ वन आया, यहाँ जीरो भी आ सकता है। अगर मैं यहाँ तेरह की जगह बारह लिख लूँ तो ये हमारा रिमाइंडर जीरो भी आ जाता, तो that should be greater than और equal to zero. So R should be greater than equal to zero. So ये हमारी यूक्लिड डिवीजन लेमा है, इसे आप नोट डाउन कर लीजिए, फिर आगे फर्दर करते हैं क्वेश्चंस को।